मैं चाहता हूँ मेरा सिस काट के भोले नाथ के चनों में अर्पत कर दिया जाए इसका मतलब क्या है आप मुझे समझाएं क्यूंकि आप मुझे समझाएं क्यूंकि अपने वारे में बताए थोड़ा अपने अपने पूरा नहीं हो पाया जो मैंने सोचा आप देख रहें बाहर ट्वेंटीफोर से बन और जो भी सरदालू है देख सकते हैं बहुत जादा क्रॉड भी खड़ रहे हैं देखें चारों पर तरफ सर्दालू अपना सब्सक्राइब के दारनात्री को एक दर्सम पान पर देख सकते हैं इस पोस्टर में नरेंदर मोधी और योगी जी है और दुसरे साइट में नवेडा से के दारनात्र पैदल यातरा यह लिखा हूँआ मैं चाहता हूँ मेरा सिस काट के भोले नाथ के चन्नों में एर्पत कर दिया जाए इसका मतलब क्या है आप मुझे समझाए क्योंकि आपने वारे में बताए थोड़ा ड्रीम्स था ओलंपिक में जाने का लेकिन वो पूरा नहीं हो पाया तो मैंने सोचा आप बोले नाते कुछ करेंगे तो इसलिए मैंने लिखवा दिया अच्छे आप ओलंपिक के लिए तैयारी करते हो आप ओलंपिक में क सब्सक्राइब करें अच्छा तो यह आपका जो पैदल आतरा कब से स्टार्ट के नोइडा से यह मुझे बताईए तीन अपरेल आर यहां पहुंचे कब कर लाया तो कितनी डिफिकल्टिस के सामने करना पड़ा आपको अने खाने का भी सोने वोने का भी बहुत जादा दिक अगर यह वीडियो अगर देख रहे तो उनको क्या काना चाहोगे मैं चाहूंगा यह एक बार मिलो बस मिलो और कुछ आपके सपने हैं निशन वाजी करते हो ना तो सोनु सुन से कुछ हेल्प चाहिए क्या चाहिए है पैसे पैसे की रहता हूं क्या नोड़े कंदर रेंट पर है तो मेरा प्रेंट पे रहते हो तो क्या आपके प्रैक्टिस प्रैक्टिस के लिए पूछाता है कि फिश जादे मांगे थे मांगे तो मैं नहीं चुटा पाया है ओके से देख सकते हैं एक यहां पर जो बावा की नगरी किदार नाद जी के जो यहां पर जो भी आये थे यहां पर एक सरधालु कैसे लेके आएं यह सोनु सूद योगी अनेंदर मोधी के पोश्टर लेके आये हैं और यह पैदल यात्रा किये हैं अब खुब तरक्की करें और कोसिस करें कि यह जो वीडियो है सोनु सूद के पास जरूर पहुंचे ताकि भाई का जो ड्रीम है कि मुझे ओलंपी खिलना है तो हां तक पहुंचे क्या भाई का ड अज कि गगाँ? इव तकि गगाँ? यह अजिए